Hi everyone, this is Deepika. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Study With Comfort पे और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Evolutionary socialism. Evolutionary socialism का concept exam point of view से इंपॉर्टेंट है, इसलिए आज का ये लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। अगर आपको Evolutionary socialism समझना है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, और जहाँ पर मैं डिस्कस करूँगी कि what is the basic meaning of evolutionary socialism. पह-, इसके पहले socialism को समझेंगे, फिर इसे हम इवोल्यूशनरी क्यों कह रहे हैं, इस, इस टाइप Of socialism को हम इवोल्यूशनरी क्यों कह रहे हैं ये समझेंगे। Then basic assumptions क्या हैं Evolutionary socialism को जो इसे रेडिकल socialism से अलग बनाते हैं। Then what are the basic principles जो Evolutionary socialism में प्रैक्टिस करने की कोशिश की गई है। Then last में अपने डिस्कशन को कंक्लूड करेंगे। तो ये पूरा स्ट्रक्चर रहने वाला है आज के इस डिस्कशन का। तो, अ, डिटेल में शुरू करूँ उससे पहले हमारा रिक्वेस्ट है गाइस, अगर पहली बार आप मेरे चैनल में आए हैं तो please do subscribe my channel, share with your friends. और अगर आपको मेरे लेक्चर पसंद आ रहे हैं, आज का वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को। अ, इतनी मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे। तो समझने की कोशिश करते हैं Evolutionary socialism. तो इसके पहले देख लेते हैं कि what is socialism. तो जैसे कि आपको पता है कि socialism क्या है, हम इसमें क्या बात करते हैं कि भाई जो कैपिटलिज्म है इस पे रिफॉर्म किया जाए, जबकि MARXISM में हम कैपिटलिज्म को ओवरथ्रू करने की कोशिश, की बात करते हैं। कार्ल मार्क्स ने क्या कहा था अपने मार्क्सिस्ट थ्योरी में कि, अ, जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है इसको उखाड़ फेंका जाए तभी हम कम्युनिज्म इस्टेब्लिश कर सकते हैं। ओके, लेकिन socialism में जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है उसमें रिफॉर्म करने की कोशिश की जाएगी। यहाँ पर मेन प्रायोरिटी क्या रहती है कि भाई community is more important than the individual. हमें कॉमन गुड को, कॉमन इंटरेस्ट को प्रायोरिटी देनी है। वहीं पर जो, जो रिसोर्सेज हैं, जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, उनकी कॉमन ऑनरशिप होनी चाहिए, ना कि प्राइवेट ऑनरशिप। तो ये कुछ बेसिक, अ, मीनिंग होती है socialism की। अब ये इवोल्यूशनरी क्यों है? तो Evolutionary socialism socialism का एक टाइप है, एक प्रकार है, जिसमें बात करता है कि gradual, peaceful and democratic changes किए जाएं सोसाइटी में to achieve the socialist ideals या सोशलिस्ट गोल्स। ओके, कि अगर जैसे प्रेजेंट सिस्टम क्या है, कैपिटलिज्म है, और कैपिटलिस्ट सोसाइटी में हमें चेंजेस करने हैं, सोशलिस्ट ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है, तो ये पीसफुल होना चाहिए, बहुत ही ग्रेजुअल होना चाहिए और डेमोक्रेटिक चेंज के थ्रू, रिफॉर्म के थ्रू होना चाहिए। तो मेन ये बात करते हैं कि भाई हमें धीरे-धीरे social, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक रिफॉर्म करना है और इसके, इस, इन रिफॉर्म्स के आधार पर हमें धीरे-धीरे क्या करना है, socialism या सोशलिस्ट जो एम एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करना है।
गेटिंग इट? तो आप ये समझ गए कि what is the main idea behind social, जो Evolutionary socialism है, जो ये बात करता है कि भाई हमें ग्रेजुअल और पीसफुल रिफॉर्म्स के थ्रू सोशलिस्ट आइडियल्स को अचीव करना है, ना कि वॉलेंट रिवॉल्यूशन से। इसका जस्ट अपोजिट एक टाइप Of socialism है, वो है आपका REVOLUTIONARY socialism. Revolutionary socialism बात करता है कि भाई ऑल ऑफ सडन चेंज कर दो सोसाइटी में, एक क्रांति ला दो, रिवॉल्यूशन ला दो और आप, आप जो प्रेजेंट सिस्टम है उसको उखाड़ फेंको और सोशलिस्ट सिस्टम को स्टैब्लिश कर दो। इसके जस्ट अपोजिट है Evolutionary socialism जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं, राइट। Evolutionary socialism ये मानता है कि जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है इसमें कुछ कमियां हैं, कुछ खामियां हैं, और इस तरीके जो socialism है ये एक बेटर ऑल्टरनेटिव हो सकता है जो प्रोवाइड करेगा एक more equitable and just alternative, जहाँ पर लोगों को जस्टिस मिलेगा, सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस मिलेगा, इक्वालिटी हम इस्टेब्लिश कर पाएंगे। तो, अ, जो Evolutionary socialism के सपोर्टर्स हैं वो कहते हैं कि कैपिटलिस्ट सिस्टम में कुछ कमियां होने की वजह से हमें इसमें रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, और ये रिफॉर्म क्या होने चाहिए, पीसफुल ट्रांजिशन होना चाहिए, एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस या पीसफुल मेथड को या कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड को अडॉप्ट करके होना चाहिए। तो अभी आपको ये समझ में आ गया कि व्हाट इज़ Evolutionary socialism और REVOLUTIONARY socialism से ये कैसे डिफरेंट है। फर्दर अगर आगे, आगे हम मूव करें कि what are the basic assumptions जो, अ, जो, अ, जो Evolutionary socialism को डिफाइन करते हैं वो क्या है, तो नंबर वन है आपका socialism बाय state. जबकि आपका REVOLUTIONARY socialism या MARXISM है ये कहते हैं कि भाई state तो होना ही नहीं चाहिए, हमें स्टेटलेस सोसाइटी, अ, इस्टेब्लिश करनी है। State according to Marxism and revolutionary socialism एक एक्सप्लॉइटेटिव इंस्ट्रूमेंट है, जबकि Evolutionary socialism में जो कुछ सोशलिस्ट सपोर्टर्स हैं जैसे कि Edward Bernstein, ये अपनी book socialism and task of social democracy में कहते हैं कि जो state है ये एक इंस्ट्रूमेंट है for bringing about the socialism. Okay, ये सपोर्ट करते हैं कि भाई state होना चाहिए और state के माध्यम से ही हम सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रिफॉर्म करेंगे और ग्रेजुअल एंड पीसफुल मैनर पे हम सोशलिस्ट आइडियल्स को स्टैब्लिश करेंगे। गेटिंग इट? तो Edward Bernstein जो सपोर्ट करते हैं Evolutionary socialism को, ये कहते हैं कि भाई state तो एक माध्यम है, state एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके माध्यम से हम ये पीसफुल चेंजेस ला सकते हैं सोसाइटी में, socialism एस्टैब्लिश कर सकते हैं। हमें यहाँ state को अबॉलिश करने की ज़रूरत नहीं है, हमें state का यूज़ करना है सोशलिस्ट आइडियल्स को स्टैब्लिश करने के लिए। गेटिंग इट? तो ये state के खिलाफ नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। नंबर दो अजम्पशंस है कि socialism by piecemeal change, कि जो socialism हम इस्टेब्लिश करेंगे ये मतलब टुकड़ों में होना चाहिए, step by step by step होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने ये कैपिटलिस्ट सिस्टम में हम एडजस्ट कर रहे हैं, हमने क्रांति करी, रिवॉल्यूशन करी, हमने इसे कैपिटलिस्ट सिस्टम को उखाड़ फेंका और हमने यहाँ पर socialism या कम्युनिज्म इस्टेब्लिश कर दिया। इसके खिलाफ हैं इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट। इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट कहते हैं कि भाई ये जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है ना, इसके जो फ्लॉज हैं, इसकी जो कमियां हैं, उनको हमें धीरे धीरे रिफॉर्म करना है। हमें social रिफॉर्म करना है, हमें इकोनॉमिक रिफॉर्म करना है, हमें पॉलिटिकल रिफॉर्म करना है through the democratic and legislative process. और इस तरीके से हमें जो चेंजेस लाने हैं वो स्टेप बाय स्टेप लाना है। तो सबसे सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एजम्पशंस क्या है कि socialism by piecemeal changes, मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में हमको करना है ये, ना कि all of sudden radical change हमें यहाँ नहीं करना है। So they don't believe in the class struggle और revolution basically. Next importance assumption है Evolutionary socialism का कि जो सोसाइटी है ना, it is comprised of the various groups. So जो इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट हैं ये मानते हैं कि जो सोसाइटी है इसमें वेरियस ग्रुप्स एंड इंटरेस्ट, जो वेरियस ग्रुप्स हैं उनके वेरियस इंटरेस्ट एग्जिस्ट करते हैं। So they don't believe in the division of the society, they rejected the idea of class struggle या क्लास डिवीजन। जो इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट हैं, इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट क्या कहते हैं कि भाई एक सोसाइटी में बहुत सारे ग्रुप हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं और उनके डिफरेंट डिफरेंट इंटरेस्ट हो सकते हैं, राइट। तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें सोसाइटी एक क्लास लेस सोसाइटी एग्जिस्ट करना, इस्टेब्लिश करना है जैसा कि कार्ल मार्क्स ने कहा था। तो ये इसके खिलाफ है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एजम्पशन है Evolutionary socialism का कि reform in capitalism. Evolutionary socialist कहते हैं कि भाई हम कैपिटलिज्म को अगर ह्यूमनाइज्ड कर दें, मतलब कैपिटलिज्म में अगर हम ह्यूमन डायमेंशन को जोड़ दें, इसे थोड़ा सा ह्यूमनिज्म ला दें, हम ह्यूमन वैल्यूज़ इस्टेब्लिश कर दें जैसे कि जस्टिस, इक्वालिटी, तो हम इसे बेटर वर्जन बना सकते हैं, राइट। तो हमें कैपिटलिज्म की जो खामियां हैं उसे रिमूव करनी है और यहाँ पर रिफॉर्म कर देने हैं जिससे कि हम एक इक्विटेबल एंड जस्ट सोसाइटी बना सकें।
ओके, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जो मार्केट इकोनॉमी है वो स्टेट कंट्रोल्ड इकोनॉमी हो सकती है इन द प्लेस ऑफ जो जो प्राइवेट लेड मार्केट हो गई, या हमें क्या करना है mix form of economic system. जैसे इंडिया में क्या है, हमने मिक्स्ड इकोनॉमी अडॉप्ट की ना। मिक्स्ड इकोनॉमी का सिंपल सा मतलब है कि प्राइवेट सेक्टर भी एग्जिस्ट कर रहा है और पब्लिक सेक्टर भी एग्जिस्ट कर रहा है। प्राइवेट कंपनियाँ भी हैं, पब्लिक कंपनियाँ भी हैं जो गवर्नमेंट के द्वारा ओन की जा रही हैं। तो ये मिक्स्ड इकोनॉमी है। तो कुछ इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट जैसे कि एंथोनी क्रॉसलैंड अपनी बुक फ्यूचर ऑफ socialism और जेम्स बर्नहम अपनी बुक मैनेजेरियल रिवॉल्यूशन में कहते हैं कि जो मॉडर्न कैपिटलिज्म है ये थोड़ा डिफरेंट है as compare to nineteenth century. Nineteenth century में जब हम REVOLUTIONARY socialism की बात कर रहे थे तो ये scholars Anthony Crosland and James Burnham कहते हैं कि मॉडर्न कैपिटलिज्म थोड़ा अलग है, ये अब वो जमाना नहीं रहा जो नाइनटीन्थ सेंचुरी था, इसीलिए अब रेडिकल socialism यहाँ पर काम नहीं करेगा। यहाँ पर हमें क्या करना है, Evolutionary socialism को अडॉप्ट करना है, हमें ग्रेजुअल चेंजेस लाने हैं, ग्रेजुअल रिफॉर्म्स करना है। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एजम्पशंस थे। एक और इम्पॉर्टेंट लास्ट अजम्पशन है सोशलिस्ट Evolutionary socialism का कि harmony between equality and liberty. देखो, जो REVOLUTIONARY socialism या जो MARXISM है ये कहते हैं कि भाई इक्वालिटी होना चाहिए, वो लिबर्टी के खिलाफ है। उनका मानना है कि लिबर्टी अगर रहेगी तो फिर इक्वालिटी हम कर ही नहीं पाएंगे। Evolutionary socialism कहता है कि भाई हमें इक्वालिटी और लिबर्टी दोनों में बैलेंस बिठाना है, हम लिबर्टी को सप्रेस नहीं कर सकते हैं in the name of equality, जैसा कि कार्ल मार्क्स कह रहे थे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें Evolutionary socialism में ऐसे ऐसे रिफॉर्म करना है social, political and economic domain में, ताकि हम इक्वालिटी और लिबर्टी दोनों के बीच में बैलेंस बिठा सकें। तो कुछ स्कॉलर्स हैं जैसे कि जॉर्ज बर्नेट, इसके बाद से Graham Wallas, Sidney Webb, G D H Cole, जो कहते हैं कि भाई हम हमें लिबर्टी को सप्रेस नहीं करना है in the name of equality, हमें क्या करना है, डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड का तरीका अडॉप्ट करना है अगर हमें ऑब्जेक्टिव ऑफ socialism को अडॉप्ट करना है। ओके, तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि इक्वालिटी और लिबर्टी दोनों के बीच में हार्मनी या बैलेंस बिठाने की बात की जाती है, ना कि लिबर्टी को रिप्लेस करके इक्वालिटी लाने की बात की गई है। यहाँ पर ध्यान रखना है ये चीज़ को। ओके, तो ये कुछ बेसिक अजम्पशंस थे जिस पर Evolutionary socialism की फिलॉसफी बेस्ड है। अब कुछ की प्रिंसिपल्स हम बात कर लें जो इन बेसिक एजम्पशंस के आधार पर हम निकाल सकते हैं। तो पहला most important principle of evolutionary socialism हो जाता है आपका ग्रेजुअलिज्म।
Assumptions में हमने देखा कि जो इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट हैं ये इस चीज़ पर बिलीव करते हैं कि जो socialism है हम इसको series of economic, social and political reform के द्वारा इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो पहला प्रिंसिपल है ग्रेजुअलिज्म, कि भाई हमें एक, एक सीरीज़ ऑफ रिफॉर्म्स करने हैं सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल डोमेन में, और इन रिफॉर्म्स के माध्यम से हम क्या करेंगे, एक ट्रांजिशन लाएँगे, जो, जो, जो कमियाँ हैं कैपिटलिस्ट सिस्टम में उसमें उसको चेंज करके, मॉडिफाई करके हम इसे थोड़ा सा इसमें ह्यूमनिज्म का एस्पेक्ट, अ, ऐड कर देंगे। गेटिंग इट? तो ये बेसिकली क्या है, ग्रेजुअलिज्म। समझ में आ गया कि ये भाई सडन चेंज नहीं चाह रहे हैं, ये वॉलेंट रिवॉल्यूशन मतलब एक क्रांति नहीं चाह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि भाई धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चेंजेस किए जाएँ, वो भी पीसफुल एंड डेमोक्रेटिक मैनर पे। ओके, सेकेंड प्रिंसिपल हम, आ, जो ये बेसिक अजम्पशंस थे Evolutionary socialism के निकाल सकते हैं कि democracy. So they believe in the democratic process and principles. Evolutionary socialist कहते हैं कि भाई democracy की इम्पोर्टेंस है, क्योंकि अगर आपको socialism अडॉप्ट करना है तो आपको डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस इस्टेब्लिश करने होंगे और आपको जो, जो सिविल लिबर्टीज़ हैं उन्हें प्रोटेक्ट करना होगा। ओके, तो ये बेसिकली कहते हैं कि अगर हमें ट्रांजिशन करना है टू socialism में तो हमें एक पीसफुल एंड जस्ट माध्यम चाहिए होगा, और ये आपको कैसे मिलेगा, डेमोक्रेटिक प्रोसेस के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड के द्वारा, द्वारा एंड डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस के द्वारा। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल हम निकाल सकते हैं इन बेसिक अजम्पशंस के आधार पर, social वेलफेयर। इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट का मानना है कि जो, जो सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इन सोशल वेलफेयर प्रोग्राम के माध्यम से हम most vulnerable members of the society को सपोर्ट कर सकते हैं। और ये सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स किस तरीके के होंगे, जैसे कि health care, affordable health care services देना, आयुष्मान भारत इंडिया का एग्जाम्पल दे सकते हैं। एजुकेशन, जो इंडिया में गवर्नमेंट एजुकेशन है या जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी फ़ी आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से कंपेयर कर सकते हो। जब आप एक पब्लिक यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो वहाँ की फ़ीस और जो एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन होता है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी होती है, वहाँ की फ़ीस में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। ओके, तो ये सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स में आपको अफोर्डेबल हेल्थ केयर देना, अफोर्डेबल एजुकेशन देना, अफोर्डेबल हाउसिंग देना। Okay, these are the some, uh, basic necessities of these peoples जो एक्सेस होना चाहिए सभी को। तो इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट कहते हैं कि भाई सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। So they believe in the principle of social welfare. Next important principle हम, अ, निकाल सकते हैं on the basis of these assumption of the evolutionary socialism that workers right.
इवोल्यूशनरी सोशलिस्ट का मानना है कि जो वर्कर्स के राइट हैं वो उन्हें प्रोटेक्ट करना किया जाना चाहिए state के द्वारा। वर्कर्स को राइट होना चाहिए, right to form union, bargain collectively and strike. और बेसिकली state को कुछ ऐसी पॉलिसीज़ लानी चाहिए जो प्रमोट करे फेयर वेजेस को, सेफ वर्किंग कंडीशंस को एंड जॉब सिक्योरिटी को for all workers. So these are the some principles जो हम इस, जो हम Evolutionary socialism में इसके बेसिक असम्पशंस के आधार पर निकाल सकते हैं। तो ये थे हमारे social evolutionary socialism का मीनिंग, Evolutionary socialism के बेसिक असम्पशंस, Evolutionary socialism के बेसिक प्रिंसिपल्स। अगर आपको यहाँ तक इसकी अंडरस्टैंडिंग हो गई है तो हम आज की इस डिस्कशन को कंक्लूड करते हैं। तो overall we can say that कि जो Evolutionary socialism है ये कहते हैं कि भाई हमें सोशलिस्ट गोल्स को अचीव तो करना है, हमें socialism इस्टेब्लिश करना है, लेकिन कैसे? एक series of political, social and economic reform के द्वारा। और हमें यहाँ पर एक पीसफुल एंड डेमोक्रेटिक मीन्स या एक पीसफुल या डेमोक्रेटिक रास्ता अपनाना है, ना कि रिवॉल्यूशनरी, ना कि रिवॉल्यूशन का या क्रांति का रास्ता। ओके, सो इवोल्यूशनरी जो socialism है इस बात पर बिलीव करता है कि socialism है हम उसे ग्रेजुअली अचीव किया जाना चाहिए with the help of various economic, social and political reforms, ना कि सडन एंड वॉलेंट रिवॉल्यूशन जैसा कि कार्ल मार्क्स या रिवॉल्यूशनरी। आप इवोल्यूशनरी और रिवॉल्यूशनरी में वो मत करना, कंफ्यूज मत करना। जो REVOLUTIONARY socialism है ये बात करता है रिवॉल्यूशन की, क्रांति की, वॉलेंट रिवॉल्यूशन की, जबकि जो इवोल्यूशनरी है ये आपका बात करता है रिफॉर्म्स की, कि भाई हमें ग्रेजुअल रिफॉर्म्स किए जाएं, स्टेप बाय स्टेप हम रिफॉर्म्स करें और सोशलिस्ट आइडियल्स को इस्टेब्लिश करें। तो ये था Evolutionary socialism का पूरा डिस्कशन। आई होप कि आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा और Evolutionary socialism का कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई होगी। तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई दूंगी। कोई डाउट है तो या किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए आपको तो। तो guys one more request, please do subscribe my channel, share with your friends and like the video. Video को प्लीज़ आप लाइक कर दिया करें गाइज, इससे इससे चैनल को ग्रो करने पे हेल्प मिलेगी और, और ये आपका कंट्रीब्यूशन हो सकता है चैनल के लिए, राइट। तो प्लीज़ लाइक द वीडियो अगर पसंद आया हो तो। And yes, see you in the next video. Bye bye, take care, keep learning, keep exploring.